तो हमारी जिन्दगी में कई बार ऐसे मोड आ जाते हैं कि हमें समझ नहीं आता कि क्या करें ऐसे समय पर हमें एक सही मार्ग दर्सन की आवशकता होती है मैं आपको कुछ लाइन बताने बाला हूँ जिनें आप कॉपी लिपेन ले करके अवश्य नोट करना इन लाइनों को आप अपने बेडरूम में भी लिख करके टांग सकते हैं इन लाइनों को आप ध्यान से सुनना कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या करें तो लोगों को कॉपी पेष्ट करना सुरू कर दो मैं बिश्वास के साथ कहता हूँ कि कहीं न कहीं तो पहुँची जाओगे बात छोटी है इसका अर्थ बहुत गहरा है इस पर गौर जरूर करिएगा जहां तक का रास्ता दिख रहा है बहां तक चलो आगे का रास्ता स्वेम भी दिख जाएगा दोस्तो हजारों मील की यात्रा एक सिंगल कदम से शुरू होती है इसलिए गबराये नहीं और आप जहां भी है जैसे भी है शुरू कर दीजिए क्योंकि शुरू कर दिया तो समझलो आदा काम हो गया अगर आप फुड नहीं सकते तो दोड़े दोड नहीं सकتे तो चले अगर आप चल नहीं सकते तो रेंग टे हुई चले लेकिन हमेसा आगे बढ़ते रहे ज़्यादि आप तेरना शीखना चाते हैं तो आपको पानी में चलांग लगानी ही पड़ेगी आप बिना पानी में उत्रे तैरना नहीं सीख सकते दोस्तों आपका ब्रेक्ग्राउंड जो भी हो आपके पास संसादन भले ही कम हो आप अपने काम में लग जाएए वो कहते हैं न सफर में मुश्किल आए तो हिम्मत और बढ़ती है अगर कोई रास्ता रोके तो जुर्रत और बढ़ती है अगर बिकने पर आजाओ तो गड़ जाता है दाम अकसर और ना बिकने का इरादा हो तो कीमत और बढ़ती है अंत में इतना ही काऊंगा कि जब तक सफलता न मिले वासिस करते रहे और रोजाना कुछ ना कुछ नया सीखते रहे